हेलो एवरीवन, इस ड्रामा के part 7 में आप सभी का स्वागत है। उससे पहले बाकी के पार्ट नहीं देखे हैं तो इस सजेस्ट पहले आपको उसे देख लेना चाहिए। सो लेट्स बिगिन। इसकी स्टार्टिंग सबसे पहले इन सारी लेडीज़ से होती है जिन्हें फाइनली एक रेस्टोरेंट मिल गया होता है और ये एक बहुत ही बड़ी दिक्कत होने वाली थी बिकॉज अब तक शिन स्टेट में किसी भी लेडीज़ ने कोई भी रेस्टोरेंट या फिर कोई भी आउटसाइड बिजनेस स्टार्ट नहीं किया था और इसके बाद काफ़ी दिक्कतें आने वाली थी। बट ये सभी इसके लिए तैयार थी कि वो एक साथ इस चीज़ को माइंड कर सकती हैं। आफ्टर दैट उन्होंने इतना कुछ सेक्रीफाइस किया है तो ये भी सही। इसके बाद कई लोग उन्हें शेमलेस भी बुलाते हैं और कई लोग उन्हें ये भी कहते हैं कि वो सारे रूल्स तोड़ रही हैं, बट कहीं भी ये नहीं लिखा शिन स्टेट के रूल में कि कोई वुमेन बिजनेस नहीं कर सकती। इसके बाद ये सभी इसके लिए तैयार भी हो जाती हैं। तभी हम स्टूपिड एन को देखें जो कि अपने घर में बैठे बैठे मक्खी भगा रहा होता है बिकॉज अब उसके घर में एक भी वाइफ नहीं है, इसकी वजह से वो काफ़ी बोर्ड भी था। लेकिन हाँ, हार मानने को तैयार नहीं था। तभी वो अपने एक डिसिपल से बोलता है और कहता है कि तुम्हें लगता है कि मैं गलत था, चलो फ्रैंक होकर बताओ। तभी वो कहता है कि हाँ, मुझे लगता है कि आप बिल्कुल गलत हो, आपको पता भी है कि आपने क्या किया है, आप एक के बाद एक के बाद एक वाइफ लेते आए और आपको लगता है कि आपकी पुरानी वाली वाइफ को कितना बुरा लगता होगा कि आप दरअसल उनसे सेटिस्फाई ही नहीं है। और इसके बाद उनसे झूठे झूठे वादे और उन्हें कहीं बाहर नहीं जाने देना और आफ्टर दैट उन्हें हर टाइम स्लिम रहने के लिए फोर्स करना बिकॉज आपको स्लिम लड़कियाँ पसंद हैं। और इसके बाद हर बात के लिए टॉर्चर करना कि तुम ज़्यादा खाती हो, तुम अच्छे कपड़े नहीं पहनती हो और ज़्यादा पैसे खर्च करती हो। स्टूपिड कहता है कि बस तुम्हें मरना है क्या? तभी वो कहता है कि माय लॉर्ड मुझे माफ़ कर दिया, दरअसल आपने कहा था कि फ्रैंक होकर कहो तो मैंने कह दिया, I am really really sorry, मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था, वैसे मैडम ज़्यादा अच्छी थी आपसे। तभी वो कहता है कि क्या? वो कहता है कि नहीं कुछ नहीं। उसके बाद इंजंग भी लेवी को मनाने के लिए काफ़ी सारी कोशिशें करता है, उसके रेस्टोरेंट के बाहर उसका वेट भी करता है। आफ्टर दैट उसे डिनर पर इनवाइट करता है और कहता है कि आई एम सॉरी ना, आज के बाद मैं ऐसी कोई भी गलती नहीं होने दूंगा। तभी यहाँ पर लेवी कहती है कि इट्स ओके। इसके बाद उसका हाथ पकड़ती है और कहती है कि मैं समझ सकती हूँ, इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं है, मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था कि मैं आपका मूड खराब करूँ। आफ्टर दैट इन सभी का रेस्टोरेंट ओपन हो जाता है और यहाँ पर बहुत सारे लोग खाना खाने के लिए आते हैं। अभी सारी की सारी लेडीज़ बाहर नहीं आती कि रेस्टोरेंट उनका है बिकॉज वो इस बात से डर रही थी कि कहीं लोगों को पता चल गया तो अंदर ना आए, ये भी हो सकता है। लेकिन इस काम में दखल डालने के लिए थर्ड प्रिंस मतलब स्टूपिड एंड आ ही जाते हैं और कहते हैं कि तुम सब लोगों को पता है कि ये रेस्टोरेंट दरअसल वुमेन्स चला रही हैं, वो भी अपने घर से भागी हुई। पर ली वही हाई तांग और इंगुआन आ जाती है और कहती है कि आप चाहते ही क्या हो, दरअसल आपने कभी भी किसी को अच्छे से ट्रीट नहीं किया, इसलिए आपकी वाइफ को यहाँ पर आकर काम करना पड़ रहा है। इसके बाद वो थर्ड प्रिंस को ही काफ़ी भला बुरा सुना देती हैं और सभी से इंसिस्ट करती हैं कि दरअसल अगर आपको खाना खाना है तो आप खा सकते हैं, रेस्टोरेंट वुमेन का हो या फिर मैन का, खाना तो सब बराबर ही होता है और अगर वुमेन अब कुछ काम करना चाहती हैं तो ये अच्छी बात है। उसके बाद वहाँ पर सारे जो भी लोग होते हैं वो इस बात के लिए काफ़ी प्रेस करते हैं कि ठीक है चलो, अगर रेस्टोरेंट खोला है तो क्या ही दिक्कत है। लेकिन वहाँ का खाना जल्दी बहुत ही ज़्यादा फेमस हो जाता है और रेस्टोरेंट भी एकदम ऊंचाइयों को छूने लगता है, बिकॉज वहाँ पर लीवेई और बहुत सारे लोग थे जो कि अलग अलग स्टेट से बिलोंग करते हैं और यहाँ पर वो सारे नाइन स्टेट के फूड को रेस्टोरेंट में परोसते हैं। इसके बाद नाइन स्टेट से जो भी फॉरेनर आते हैं वो उन्हें यहाँ पर खाना खाने में काफ़ी मज़ा आता है, बिकॉज उन्हें उनके स्टेट का खाना यहाँ पर मिलता है, तो ये काफ़ी कन्वीनियंट था। उसके बाद हम टेंथ प्रिंस को देखते हैं जो कि अचानक से रेस्टोरेंट में पहुंच जाते हैं और यहाँ पर शुआन को देखकर कुछ अजीब अजीब बातें वो बोलने लगता है। ये बात फिफ्थ प्रिंस को पसंद नहीं आती। इसके बाद उन दोनों में झगड़ा हो जाता है। आफ्टर दैट शुआन को हम देखते हैं जो कि फिफ्थ प्रिंस की मलहम पट्टी कर रही होती है और कहती है कि मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि तुम अपने छोटे भाई से हार जाओगे। पर फिफ्थ प्रिंस कहते हैं कि I am sorry ना, मुझे लगा मैं तुम्हें प्रोटेक्ट कर पाऊंगा। तभी यहाँ पर शुआन कहती है कि ठीक है, तुम मुझे प्रोटेक्ट कर सकते हो अगर तुम चाहते हो, वैसे मुझे अच्छा भी लगता है। और हम बात करें तो इनका रिलेशन भी धीरे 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 ही ठीक हो रहा है। यहाँ पर हम सेकंड प्रिंस को देखते हैं जो कि इंजन की सक्सेस, उसकी वाइफ ने जो रेस्टोरेंट खोला था उसकी वजह से रेवेन्यू डिपार्टमेंट में काफ़ी मुनाफा हो रहा था। इस बात से क्राउन प्रिंस काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं और इतने में ही हाओ जिया उनके लिए ड्रिंक लेकर आती है। तभी वो हाओ जिया को भी पनिश करते हैं और ड्रंक होते हुए भी वो उसका गला पकड़ लेते हैं और उसे धक्का देकर नीचे गिरा देते हैं और कहते हैं कि तुम जाओ यहाँ से और जाकर वो रेस्टोरेंट में पता लगाओ कि अगर तुम्हें कुछ अंदर की बात पता चले, बिकॉज लीवी तो तुम्हारी फ्रेंड है ना। यहाँ पर हम फांगरू को देखते हैं जो कि सेकंड प्रिंस की ऑफिशियल वाइफ है। हाओजिया को हाथ देती हैं और उसे ऊपर खड़ा करती हैं और कहती हैं तुम ठीक तो हो ना। यहाँ पर हम बात करें तो फांगरू भी हाओजिया का काफ़ी ख्याल रखती है क्योंकि उसे पता है कि क्राउन प्रिंस का तो वैसे भी दिमाग खराब है, वो कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। उसके बाद हाओजिया रेस्टोरेंट में जाती है और यहाँ पर ये सभी उसे काफ़ी अच्छे से इनवाइट करते हैं और उसके लिए बहुत सारी डिशेज उसके सामने परोसते हैं, बिकॉज हाओजिया उनकी सबसे अच्छी दोस्त है। तब यहाँ पर हाओजिया सभी को सारी बातें बता देती है कि आखिर सेकंड प्रिंस ने उससे क्या क्या कहा था कि यहाँ पर आकर कुछ अंदर की बात पता करे। तभी वो सभी कहती हैं कि और यहाँ पर कोई भी अंदर की बात नहीं है और जो भी तुम्हें पता लगे उन्हें बता देना, आफ्टर ऑल वो तुम्हें कम पनिश करेंगे। यहाँ पर हाओजिया कहती है कि थैंक यू. तभी वो सभी कहती है कि तुम चिंता मत करो, हम सभी तुम्हारे साथ हैं और अगर तुम्हें कभी भी कोई दिक्कत है तो हम तुम्हारे साथ हैं ना। यहाँ पर हाओजिया उन्हें ये नहीं बताती कि दरअसल माय लॉर्ड उसे कैसा ट्रीट करते हैं। पर ली वेई हाओजिया के हाथ पे मार्क नोटिस कर लेती है और कहती है कि क्या ये तुम्हारे साथ सेकंड प्रिंस ने किया। और इसके बाद ये सभी सोलर वुमेन की टीम खड़ी हो जाती है और कहती है कि सेकंड प्रिंस की तो आप ऐसी की तैसी। तभी हाओजिया कहती है कि प्लीज़ मेरी वजह से तुम लोग अपने आप को इस मुसीबत में मत डालो, तुम्हें पता नहीं कि क्राउन प्रिंस कितने ज़्यादा खतरनाक हैं, वो बहुत ही ज़्यादा अजीब इंसान है, मतलब एकदम मॉन्स्टर टाइप। इसके बाद वो सभी कहती हैं कि तुम्हें यहाँ से भाग जाना चाहिए। तभी हाओजिया कहती है क्या वो भाग सकती है। हम बात करें तो हाओजिया को वो जगह बिल्कुल ही पसंद नहीं है, उसे वो सब एक नर्क की तरह लगने लगा है, बिकॉज उसे लगा था कि सेकंड प्रिंस के साथ वो काफ़ी खुश रहेगी, आफ्टर ऑल वो क्राउन प्रिंस है, बट क्राउन प्रिंस के भेष में तो उसे एक मॉन्स्टर ही मिल गया है। इसके बाद वो कहती है क्या वो भाग सकती है। तभी यहाँ पर सभी उसे सजेस्ट करती हैं और यहाँ पर हम देखते हैं कि श्वानो से सजेस्ट करती है कि तुम मेरी स्टेट जा सकती हो, मेरी सिस्टर तुम्हारी हेल्प करेंगी। तब यहाँ पर लीवी कहती है कि हाँ तो तुम मेरे पेरेंट्स के पास भी जा सकती हो। हाउजिया कहती है कि मैं तुम सभी को मुसीबत में नहीं डालना चाहती। तभी यहाँ पर श्वान कहती है कि तुम चिंता मत करो, मेरी सिस्टर तो एक क्वीन है तो वो तुम्हारी हेल्प करेगी। तभी हाउजिया कहती है कि ठीक है, मैं तैयार हूँ। लेकिन अगले ही पल उसे वॉमिटिंग होने लगती है और इसके बाद पता चलता है कि हाउजिया प्रेग्नेंट है और आफ्टर that हाउजिया का भागना एकदम नामुमकिन हो जाता है बिकॉज़ वो अब ऐसी हालत में नहीं भाग सकती। जब सेकंड प्रिंस को पता चलता है कि हाउजिया प्रेग्नेंट है तो दरअसल ये प्रिडिक्ट करवाने लगते हैं कि आखिर वो गर्ल है या फिर बॉय। उन्हें दरअसल बॉय चाहिए था ताकि वो और आगे उनका सक्सेसर बन सके। इसके बाद हाउजिया और भी ज़्यादा परेशान होती है बिकॉज़ अब क्राउन प्रिंस की नज़र सिर्फ और सिर्फ उस पर। हाउजिया अब और भी ज़्यादा निगरानी में रहने लगी थी, उसका आना जाना और बाहर घूमना भी बंद। इसके बाद ऐसे ही कई सारे महीने निकल जाते हैं और हाउजिया का जीना मुश्किल हो गया था बिकॉज़ उसे वैसी चीज़ें खाने के लिए दी जाती हैं जो कि उसे पसंद नहीं है, बिकॉज़ माय लॉर्ड चाहते हैं कि उनका बेबी जल, जल्दी से ग्रो करके जल्दी से इस दुनिया में आ जाए। यहाँ पर हाउजिया की ज़िंदगी एकदम हेल होती जा रही थी और उसका जीना भी, उसका सांस लेना भी दुश्वार सेकंड प्रिंस ने कर दिया था। यहीं पर हम स्टूपिड एन को देखें जो कि अपनी वाइफ को अपनी वाइफ को वापस पाने के लिए पूरी मेहनत करते हैं। आफ्टर दैट वो अपनी वाइफ के रेस्टोरेंट के सामने दूसरा रेस्टोरेंट खोल लेते हैं और सभी को अपने रेस्टोरेंट में आने के लिए बोलते हैं और कई सारे डिस्काउंट भी देते हैं। अपोजिशन में ये लोग भी डिस्काउंट देते हैं और ऐसे सभी काफ़ी राय बनकर अपना काम करते हैं। लेकिन इससे स्टूपिड एन की दिक्कतें हैं और भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं बिकॉज उनकी वाइफ तो हार मानने को तैयार नहीं थी और वो कैसे ना कैसे करके बस स्टूपिड एन को हराना चाहती थी। रेवेन्यू डिपार्टमेंट से अंकल इन सभी पर धावा बोल देते हैं, मतलब वो कहते हैं कि हमें रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने भेजा है तो हम यहाँ पर तहकीकात करना चाहते हैं कि कहीं यहाँ पर कुछ घोटाला तो नहीं हो रहा है। और उन्हें दरअसल सेकंड प्रिंस मतलब क्राउन प्रिंस ने ही भेजा हुआ था ताकि वो इस रेस्टोरेंट को बंद कर सकें और उससे जो रेवेन्यू आ रहा है और उससे जो इंचन को प्रेस मिल रहा है वो भी बंद हो जाए और जो वाइफ्स को इतनी छूट मिली हुई है इस पैलेस की वो भी बंद हो जाए। और ये बात दरअसल किंग को भी पता चल जाती है और इसके बाद वो इंजंग से बात करते हैं। तभी इंजंग कहता है कि माय लॉर्ड, दरअसल ये चीज़ कहीं भी रूल में नहीं कि वुमेन्स बिजनेस नहीं कर सकती। किंग को ये भी पता था कि इस रेस्टोरेंट से काफ़ी मुनाफा हो रहा है और कई सारे फॉरेनर यहाँ पर आकर खाना भी खाते हैं जिससे काफ़ी रेवेन्यू आता है। इसके बाद वो भी कहते हैं कि ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आफ्टर दैट इंजंग अपने अंकल को भी रेस्टोरेंट से भगा देता है जो कि उस पर कब्जा कर कर बैठे हुए थे और कहता है कि किंग का ऑर्डर है कि आप यहाँ पर ढाबा नहीं बोल सकते। इसके बाद उन्हें जाना पड़ता है बिकॉज अब उनकी कहाँ चलने वाली है। और आफ्टर दैट काफ़ी दिनों बाद इस रेस्टोरेंट फिर से रीओपन हो जाता है। इसमें थोड़ी बहुत हेल्प स्टूपिड एन ने भी की होती है। आफ्टर ऑल वो अपनी वाइफ को काफ़ी ज़्यादा मिस करते हैं बट उनके पास सीधा जा नहीं सकते। इसके बाद यहाँ पर हम देखते हैं कि इन जैंग और फिफ्थ प्रिंस भी स्टूपिड एन को ताने देने लगते हैं और कहते हैं कि ये डिश तो दरअसल लीवी अच्छी बनाती है और ये वाली डिश तो मेरी एक्स सिस्टर इन लॉ अच्छी बनाती थी और हाँ ये वाली भी। इसके बाद स्टूपिड एन का खाना ही दुश्वार हो जाता है और वो भाग जाता है और कहता है तुम और तुम तुम दोनों ही मुझे टीज कर रहे हो बिकॉज मेरी वाइफ मुझे छोड़ के चली गई है, राइट? सब तुम लोगों के साथ ऐसा होगा ना तब देखना कि तुम्हारा क्या हाल होता है। उसके बाद स्टूपिड एंड सॉरी फील करते हुए रेस्टोरेंट में एंटर करता है। तभी श्वान उनके गर्दन पर तलवार रख देती है और कहती है कि नो एंट्री। तभी यहाँ पर स्टूपिड एंड कहते हैं कि ओ श्वान, दरअसल हम अभी भी फैमिली हैं। इसके बाद वो अंदर जाता है, सभी से काफ़ी प्लीज़ होकर बात करते हैं और कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि हम अपनी ज़िंदगी फिर से स्टार्ट करें और तुम सभी अभी भी मेरी वाइफ हो और हम फिर से एक साथ रह सकते हैं। तभी यहाँ पर हाई तंग कहती है कि वो रास्ता दिख रहा है, पीछे पलटो और वहीं से निकल जाओ और आज के बाद यहाँ पर आना भी मत। तुम्हें क्या लगता है कि हम तुम्हारी मीठी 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 बातों में फिर से आ जाएंगे? कभी भी नहीं। रास्ता पकड़ो और निकलो यहाँ से। तभी यहाँ पर स्टूपिड को समझ में आ जाता है कि अब ये ऐसे सॉल्व नहीं होने वाली। उसके बाद लेट नाइट हो जाती है तो सभी के हस्बैंड उन्हें पिकअप करने के लिए आते हैं। तभी शुआन देखती है कि यहाँ पर फिफ्थ प्रिंस नहीं है तो खुद ही जाने लगती है। तभी यहाँ पर फिफ्थ प्रिंस भी आ जाते हैं अपने टूटा हुआ अम्ब्रेला लेकर, कहते हैं कि दरअसल मैं रास्ते में आ रहा था, उसके बाद मैं स्लिप हो गया। तभी यहाँ पर शुआन कहती है तुम स्टूपिड हो, स्टूपिड ही रहोगे, देखो तुम कितने क्लिंजी हो, अपने आप ही गिर गए। तभी यहाँ पर फिफ्थ प्रिंस कहते हैं कि वो दरअसल मैं ऐसा ही हूँ, मुझे लगता है कि तुम मुझे ऐसे ही पसंद करो। तभी यहाँ पर शुआन कहती है कि हाँ कभी कभी पसंद आते हो। आफ्टर that new year का दिन आता है, ये सभी न्यू ईयर के लिए काफ़ी ज़्यादा खुश थे। तभी यहाँ पर ली वेई भागकर इन युआंग के पास आती है। तभी इन युआंग उसे गिफ्ट देती है। आफ्टर that वो भागकर इंजंग के पास आती है और उसे शूज़ गिफ्ट करती है। यहाँ पर इंजंग उसे गिफ्ट में बहुत सारी मनी देता है, बहुत सारी। जब इंजंग उस शूज़ को पहनने के लिए एक्साइटेड था, उसमें अपना पैर डालता है तो उसमें वो दिखता है कि ली वेई ने नीडल रखी होती है जो कि उसके पैर में छुप जाती है, पर उस नीडल को निकाल कर जल्दी शूज़ पहन लेता है और कहता है कि अच्छे लग रहे हैं ना। यहाँ पर उनके असिस्टेंट कहते हैं कि माय लॉर्ड आप कितने प्यार में हैं कि आपको उस नीडल की कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर इंजंग कहता है कि चलता है, मैं भी तो उसे कभी कभी अपसेट कर देता हूँ ना, तो चलता है चलता है। यहीं पर हम हाओजिया को देखें तो उसकी लाइफ बद से बदतर होती जा रही थी, बाहर जाने भी नहीं दिया जाता था। इसके बाद उसे फाइनली एक लेटर अप्रूव होता है जो कि उसकी मॉम ने उसके लिए भेजा हुआ था, जो भी उसे फांगरू की वजह से ही मिला था। इसके बाद हाओजिया इस बात से ही खुश हो जाती है कि उसकी मॉम तो उसे मिस करती हैं। सो इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे खत्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching.